तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपसे हम बातें करने वाले हैं ना कि आप किस तरह से यहाँ पर whatsapp के home screen Par Photo लगा पाएंगे अपना या किसी का भी। बहुत सारे लोग whatsapp के पे home screen पे फ़ोटो लगाने के बता लिए बताते हैं, लेकिन वह केवल चैट वाले ही सेक्शन में लगा पाते हैं, home screen पे नहीं लगा पाते हैं, जैसा आपको मैंने थंबनेल पे दिखाया है। कैसे हम लोग थंबनेल पे फोटो लगाएंगे, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे कैसा कैसे हम लोग whatsapp के home screen पे फोटो लगाएंगे, इसी के बारे में हम लोग सीखेंगे इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो अच्छी लग जाएगी तो सपोर्ट जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। आए दोस्तों बिना किसी देर के इस वीडियो को करेंगे शुरू और सीख लेते हैं ना कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों हम लाइव स्क्रीन पर हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और यहाँ पे whatsapp पे ना जब हम लोग यहाँ पे फ़ोटो home screen पे लगाने की बात आती है तो हम लोग तरह तरह के चक्कर में पड़ जाते हैं कि home screen पे फ़ोटो कैसे लगेगा। हम लोग बहुत सारा प्लान भी ट्राई करते हैं, लेकिन हम लोगों को वह सेटिंग पकड़ में नहीं आती और हम लोग यहाँ पे फ़ोटो नहीं लगा पाते हैं अपने home screen पर। तो आइए आपको बताता हूँ कि whatsapp के home screen पर हम फ़ोटो कैसे लगाएंगे। जैसा कि मैंने थंबनेल पे आप लोग को दिखाया है, तो फ़ोटो बिल्कुल लगा के दिखाएंगे। हमारी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है ना, लेकिन पूरा का पूरा आपको लाइव बताने वाला हूँ सारा कुछ तरीका कि अपने आप कैसे whatsapp के home screen पर फ़ोटो लगाएंगे। सबसे पहले हमें देखिए whatsapp पे यहाँ पे आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पे whatsapp पे आने के बाद हमें क्या करना है, कॉर्नर पे थ्री डॉट है, तीन बिंदी दिखेगी, इस तीन बिंदी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन होंगे, new group, new broadcast, link device, start message, payment और सेटिंग का। आपको क्या करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। आखिरी में सेटिंग का ऑप्शन, इसी पे क्लिक कर देना है। सेटिंग पे जब आप क्लिक करेंगे तो इसके बाद बहुत सारे ऑप्शन हमें देखने को मिल जाते हैं। बहुत सारे लोग तरह तरह के तरीके बताते हैं whatsapp के home screen पे फ़ोटो लगाने के लिए। जैसे यहाँ पे जब हम चैट वाले सेक्शन में आ जाते हैं ना, तो यहाँ पर एक सेक्शन दिखता है थीम का और नीचे वॉलपेपर का। हम यदि वॉलपेपर पे क्लिक करें और यहाँ पे चेंज पे क्लिक करें तो बहुत सारे आप जो भी फ़ोटोज़ हैं ना, इनको लेके अप्लाई कर सकते हैं इस तरह से वॉलपेपर के रूप में, और वॉलपेपर लग जाता है। लेकिन home screen पे फ़ोटो नहीं लगता है। यह जानते हैं कहाँ पे चला जाता है, चैटिंग में चला जाता है, ठीक है। देखिए जहाँ चैट वगैरह करेंगे यहाँ पे फ़ोटो लग जाता है। तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा home screen पे कैसे लगेगा। आइए आपको कुछ सेटिंग करना होगा, क्या करना है मैं बिल्कुल लाइव आपको बताऊंगा, एकदम आप अपडेट रहिएगा मेरे साथ, जैसा जैसा मैं कहूँगा वैसा वैसा आपको करना है। मैं एक दूसरे मोबाइल फ़ोन का मदद लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ क्या करना है, ठीक है। दोस्तों आपको क्या करना है ना, यहाँ पर आपको सबसे पहले देखिए क्या करना है, जो आपका whatsapp है ना, इस whatsapp पे आ जाना है, ठीक है। और आपको बता दें दोस्तों, आप इस whatsapp में सारा कुछ नहीं कर पाएंगे, आपको अलग से कुछ सेटिंग करना होगा। मैं बता रहा हूँ क्या करना है। कॉर्नर पे थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग पर चले जाना है, और सेटिंग पे जाने के बाद जब नीचे आएंगे ना यहाँ पे, तो एक ऑप्शन दिखेगा चैट का, ठीक है। तो आप चैट पे क्लिक करिएगा।
और नीचे आएंगे तो चैट बैकअप होगा, इस पर क्लिक करिएगा। और नीचे आके आपको क्या करना है, गूगल अकाउंट सेलेक्ट करना है कि आपका जो भी जीमेल हो ना, जीमेल को सेलेक्ट करिएगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको बैकअप ले लेना है, बैकअप पे क्लिक करके और अपने सारे चैट का बैकअप कर लेना है। यहाँ पे जीमेल सेलेक्ट करके बैकअप कर लेना है, ठीक है। बैकअप करने के बाद आपको क्या करना है, मैं जैसा जैसा कहूँगा आपको दोस्तों वैसा ही करना होगा। इस वाली ऐप को ना यहाँ पे आपको एक अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया और उसका नाम है जी बी whatsapp, ठीक है। और मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है इस ऐप का, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस वाली ऐप को डाउनलोड करके इसको ओपन करना है, ठीक है। जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा रिस्टोर का, तो आपको रिस्टोर पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे रिस्टोर का ऑप्शन इस तरह से आ जाएगा, रिस्टोर पे क्लिक करिएगा और कंफर्म करना है, ठीक है, ओके करना है। और रिस्टोर करेगा हमारा सारा डेटा whatsapp से, ठीक है। देख सकते हैं इस पर क्लिक करके और सारा डेटा रिस्टोर कर लेना है, ठीक है। देखिए मैं बैकअप कर लिया इस तरह से। अब हमें क्या करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अपना मोबाइल नंबर हमें यहाँ पे देना है, ठीक है। मोबाइल नंबर देने के बाद नेक्स्ट वाली बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे कनेक्टिंग करेगा, थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे, ठीक है। कंटिन्यू कर देंगे, अलाउ कर देंगे। हमारे whatsapp पे वन टाइम पासवर्ड आएगा, ओटीपी जिसे बोला जाता है, आ गया। मैं भर देता हूँ और यहाँ से भर दिया, वेरीफाइंग कर रहा है, वेरीफाइंग कंप्लीट है, कंटिन्यू कर लेते हैं, अलाउ कर लेते हैं। और यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए कह रहा है ना, गिव परमिशन पे क्लिक करके और अपना जीमेल ले लेना है। और यहाँ पे जो आपको जीमेल लेंगे ना, देखिए कर रहा है unable to access your account at this time, please try again later. लेकिन आपको क्लिक करके बैकअप ले, हमारा बैकअप देखिए अभी तत्काल क्लिक किया, बैकअप नहीं हो पाया, वो टाइम लगता है घंटे दो घंटे बैकअप में, क्योंकि आप बहुत की बहुत सारी डेटा होती है, तो बैकअप जरूर लीजिएगा, नहीं तो डेटा आपकी डिलीट हो जाती है। तो बैकअप लेने के बाद आपको यहाँ पे जीमेल अपना सेलेक्ट करके बैकअप कर लेना। देखिए मेरा कह रहा है लुकिंग फॉर बैकअप्स के लिए तैयार भी हो रहा है, शायद वहाँ से यहाँ पे कनेक्शन चल रहा है बैकअप, बैकअप लेकर, ठीक है। थोड़ा सा वेट हम कर लेते हैं। उसके बाद यदि बैकअप का ऑप्शन आए ना तो आपको क्या करना है ना, इसे रिस्टोर पे क्लिक करके रिस्टोर कर लेना। अब यहाँ से अपना नाम दे देना है, नेक्स्ट की बटन पे क्लिक करना है, वेट करना है, ठीक है। देखिए बी एफ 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 इस तरह से आकर, मतलब जो whatsapp का नया अपडेट है ना, जी भी whatsapp का यहाँ पर आ गया है। थोड़ा सा वेट करना है, बिल्कुल हम लोग पहुँच गए हैं करीब पर। और अब हमारा इंस्टॉलिंग कंप्लीट है और यहाँ से इस तरह से आ जाएगा। मैं क्लोज करता हूँ। देखिए अब हमें होम स्क्रीन पे लगाना है फ़ोटो, तो आपका यहाँ पे सारा ग्रुप वगैरह तो मिल ही जाएगा। यहाँ पे कॉर्नर पे थ्री डॉट है, इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, देख सकते हैं जैसा कि। और आपको क्या करना है, कैसे करना है, मैं सारा कुछ बता रहा हूँ आपको। सबसे नीचे एक ऑप्शन दिख जाता है सेटिंग का, सेटिंग पे देख सकते हैं। दोबारा से थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन है एफ एम मोड्स का, आपको एफ एम मोड्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लोज पे क्लिक करना है, माई थीम्स पे क्लिक कर से पहले यहाँ पे यूनिवर्सल का एक ऑप्शन है, यूनिवर्सल पे क्लिक करना है। अब यूनिवर्सल में जाने के बाद कलर्स पे जाना है और यहाँ पे देख सकते हैं बैकग्राउंड का एक ऑप्शन आता है, बैकग्राउंड पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे फ़ोटो पे जाना है, गैलरी में जाना है और मैं गैलरी पे पैटर्न लगा रखा हूँ, गैलरी हमारी ओपन हो गई। अब जिस फ़ोटो को आप लगाना चाहते हैं बैकग्राउंड में ले लेना है, लोडिंग करेगा और सेट वॉलपेपर पे क्लिक कर देंगे, बैक आ जाएंगे। और अभी आप देख पाएंगे कि whatsapp के होम स्क्रीन पे हमारी फ़ोटो लगी हुई दिखेगी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं चैट में तो अलग से मैंने बताया ये सेटिंग, और इस तरह से आप whatsapp के होम स्क्रीन पे फ़ोटो लगा सकते हैं। क्या हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी? तो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम मिलेंगे किसी नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।